चलिए बच्चों क्वेश्चन नंबर टेन करेंगे। If Aditya can travel eight zero kilometre in two hours, how many kilometres can he travel in three and half hours. ठीक है, अभी मैंने आपको बताया था मैं क्या करना है, ये सारे हमारे क्या चल रहे हैं, ये हमारे चल रहे हैं डायरेक्ट proportion. देखिए भाई, अगर उसको ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करना है तो ज़्यादा टाइम लगेगा, कम डिस्टेंस ट्रेवल करना है तो कम टाइम लगेगा, ठीक है ना। तो हमारा क्या है, ये हमारा ये डायरेक्ट proportion है, और वैसे भी फोर्टीन ए में सब डायरेक्ट proportion ही है। तो दो बार क्या दिया हुआ है, दो बार दिया हुआ है मुझे टाइम। टाइम कैसे देखो, two hours three and half hour, इसने इस तरीके से लिख दिया, लेकिन ये कितना है, three and half hour, three hour thirty minutes, ठीक है। तो मुझे दो बार क्या दिया हुआ है, टाइम दिया हुआ है, तो मैं टाइम यहाँ लिखूंगा, ठीक है। तो पहले दो आवर्स का डिस्टेंस मुझे दिया हुआ है, इसका डिस्टेंस मुझे निकालना है, तो कैसे लिखेंगे, देखिए जो हमारा ये था, ठीक है, हम लिखेंगे आदित्य कैन ये ट्रैवल, ये सारी लाइन आपको बनानी पड़ेंगी, ठीक है। कैसे बनाना है इसको, अपने दिमाग से एट क्लास में हो, अच्छी सी इंग्लिश बना लेना, ठीक है, और इसको ऐसे लिख देना। और मैंने बताया था जो बच्चा नहीं बना पाता वो सिंपल बस ऐसे लिखे, टू आवर्स ऐसे, इसको ऐसे लिखे, फिर ये लिखे सिंपल, ठीक है, फिर वन आवर निकालेगा, वन आवर तो हो जाएगा एट्टी बाय टू, डिवाइड करेंगे ना, क्योंकि डायरेक्ट में क्या होता है, कम हो, डिवाइड करते हैं डायरेक्ट में, सिंपल है। inverse वाले में उल्टा होता है, यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं, जब आएगा तब सब समझाऊंगा, अभी कंफ्यूज मत हो, ठीक है, जैसे भी हम करते हुए आ रहे हैं, ठीक है, ऐसे करेंगे। जिस बच्चे को ना आए वो बस ऐसे ऐसे लिखे डायरेक्ट डायरेक्ट, ठीक है, और जो बच्चा अच्छे से लिख सकता है वो अच्छे से लिखे, ठीक है, ये है। ऑब्वियसली बात है, अगर आप डायरेक्ट लिखोगे तो हो सकता है आपका थोड़े नंबर कट जाएं क्योंकि आपने अच्छे से लिखा नहीं है, लेकिन फिर भी नंबर तो मिलेंगे ना भाई, पाँच नंबर का आएगा कम से कम, तीन नंबर चार नंबर तो मिलेंगे ना। Aditya can travel in two hours इतना। अब आदित्य कैन ट्रेवल इन, इसका मतलब क्या होता है, ऊपर वाला नीचे, ऊपर वाला नीचे, Aditya can travel in one hour, तो डिवाइड करेंगे टू किलोमीटर, ठीक है। मैं चाहूँ तो मैं यहीं पे डिवाइड कर लूँ या आगे जाके डिवाइड कर लूँ, चलो आगे डिवाइड कर लेते हैं। अब हमें कितना निकालना है, in three and half hour. So Aditya can travel in three hours, three and half hours, ठीक है। So three and half hours कितना हो जाएगा बच्चों हमारा, चलो मैं इसको ठीक से लिखता हूँ पहले, रुक जाओ। थ्री एंड हाफ आवर को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, ये है ना, थ्री एंड हाफ आवर्स कितना हो जाएगा, eighty by two multiply three and half hour, है ना, ये हो जाएगा किलोमीटर। किलोमीटर में आंसर निकालना है हमें, चलो इसको सॉल्व करते हैं हम यहाँ पे। सो देखो एट्टी टू मल्टीप्लाई करना है, इसको मल्टीप्लाई करो, इसको जैसे मान लो ये हो गई मिक्स्ड फ्रैक्शन, इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं, टू थ्री या सिक्स, सिक्स और वन सेवन, तो ये हो जाएगा मेरा सेवन बाय टू, ठीक है, किलोमीटर में आंसर आएगा। अब टू से इसको काटेंगे फोर्टी आ गया, अब टू से दोबारा काटेंगे ट्वेंटी आ गया। अब इसको और इसको मल्टीप्लाई करेंगे, कोई नीचे कुछ बचा नहीं है, तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन, वन फोर जीरो किलोमीटर। तो ये मेरा आंसर हो गया। तो वो साढ़े तीन घंटे में 140 किलोमीटर चलेगा, ठीक है ना। चलो इसको रब करते हैं। चलिए बच्चों क्वेश्चन नंबर 11 देखिए। A car covers a distance of 175.5 kilometre in 13 litres of petrol, how much distance would it cover in 20 litres of petrol. Same दोबारा हमारा क्या है, डिस्टेंस ज़्यादा होगा तो पेट्रोल ज़्यादा लगेगा, डिस्टेंस कम होगा तो पेट्रोल कम लगेगा। ये हो गया हमारा डायरेक्ट proportion. डायरेक्ट proportion है तो हमारा रटा रटाया कुछ, हमारे रटे रटाए कुछ स्टेप्स हैं जिसको हम करते हैं। क्या करते हैं, दो बार क्या दिया हुआ है देखो ठीक से, हमें दो बार दिया हुआ है लीटर्स, हमें दो बार दिया हुआ है, 13 लीटर्स का दिया हुआ है, 20 लीटर्स का निकालना है। तो simple, a car covers a distance, ठीक है, वैसे ये वाली जो स्टेटमेंट होती है ना क्वेश्चन में ही होती है, वहीं से मिल जाती है, बस थोड़ा दिमाग लगा के आपको लिखना पड़ता है। A car covers a distance in 13 litres, ठीक है, ऑफ पेट्रोल, ठीक है, कितना कवर करती है, ये कवर करती है हमारा 175.5 किलोमीटर, ठीक है जी। अच्छा जी, तो हम लिखेंगे 20 लीटर्स में निकाल, तो 1 में निकालेंगे, ठीक है। सो अरे मज़ा नहीं आया थोड़ा यार, इसको ठीक से लिखता हूँ रब करके, मज़ा इसलिए नहीं आया ना क्योंकि दोबारा लिखता हूँ, मज़ा नहीं आया मेरे को, बस सिंपल सी बात है। चलो दोबारा इसको लिखता हूँ, लिखूँगा कार, तो कि एक ही लाइन में आ जाए ना उसमें मज़ा आएगा। सॉरी not not मज़ा, मज़ा मज़ा, कभी कभार ज़बान भी ज़बान से भी ठीक से निकलते नहीं है अल्फाज। मज़ा आएगा बच्चों, मज़ा, नॉट मज़ा, मज़ा। बहुत से बच्चे बोलते हैं मज़ा आएगा, मज़ा मज़ा, मज़ा नहीं होता भाई, मज़ा होता है, मज़ा। Car covers a distance in 13 litres of, हाँ ऐसे लिखते हैं शॉर्ट फॉर्म में। अब देखो, अब देखने में अच्छा लग रहा है ना बच्चों, ये देखिए। अब मैं ऐसे कर दूंगा, चलो इसको पूरा लिख देते हैं, हम लिख दिया तो कितना हो जाएगा, डिवाइड करेंगे किससे, इसी से, ठीक है। बाद में चलो इसको बाद में करेंगे जो भी करना है, अभी बस सिंपल लिखते हैं, ठीक है ना। चलो 13 ठीक से लिखते हैं बीच में, पहले मैं सोच रहा था कि हटा के मैं 10 ले लूँगा, चलो बाद में लेंगे 13। हमें निकालना है 20 का, 20 लीटर्स ऑफ पेट्रोल, तो इसी को हम अब डिवाइड करेंगे, सॉरी मल्टीप्लाई करेंगे 20 से किलोमीटर, ठीक है। ये सारे के सारे हमारे क्या है, डिट्टो स्टेप्स हैं जो हम करते हुए आ रहे हैं। चलिए सॉल्व करते हैं इसको।
ट्वेंटी ठीक से नहीं बना, देखो बच्चों बहुत जल्द मैं अपनी एक ऐप बनवाने वाला हूँ, ठीक है। तो मेरी ऐप को डाउनलोड करना, वहाँ पे आपको सारा मिलेगा सब कुछ, ठीक है। अच्छे से अच्छे से पढ़ाई करेंगे। इसको हटाएंगे तो नीचे टेन आ जाएगा, आगे टेन, अब एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट जाएगा, समझ में आ गया, ठीक है। अब क्या करें, अब क्या करेंगे ये बताओ पहले, वन सेवन फाइव फाइव क्या थर्टीन से कटेगा? चलो ट्राई करते हैं, one seven five five thirteen से, थर्टीन वन ज़ा थर्टीन होगा, फोर्टी फाइव आ गया। अब थर्टीन थ्री ज़ा कितना होता है, थर्टी नाइन होता है, दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह छः बचा। अरे मैं तो ऐसे ही कैलकुलेट कर रहा था, मैं क्या कर रहा हूँ बच्चों की तरह। थर्टीन फाइव से देखो कितना होता है, सिक्सटी फाइव होता है क्या? हाँ जी ठीक है, सो वन थ्री फाइव आ गया। देखा, जब समझना है ना किससे डिवाइड हो रहा है तो डायरेक्ट जो नंबर है डायरेक्ट नंबर को डायरेक्ट नंबर से डिवाइड करके देखो, ठीक है। वैसे भी थर्टीन किसी के टेबल में आता नहीं है एक्सेप्ट थर्टीन, तो मैंने कहा थर्टीन से ट्राई करते हैं यार, मैं भूल गया कितना आया था यार, चलो कोई बात नहीं ट्राई करते हैं। थर्टीन वन ज़ा थर्टीन हमने किया था, फिर थर्टीन थ्री ज़ा हमने किया था, फिर थर्टीन फाइव ज़ा हमने किया था, ठीक है। ये आ गया, इसको काट के क्या आ गया वन थ्री फाइव, ठीक है ना। अब यहाँ पे टू पहले से था किलोमीटर, अब इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। सो पाँच पाँच दस का ज़ीरो, वन कैरी, तीन तीन छः सात और एक, अ, two, two seven zero kilometre. ये मेरा आंसर हो गया इलेवंथ का। चलिए इसको रब करते हैं। चलो बच्चे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, a truck is travelling at an average speed of forty kilometre per hour, how much distance would it travel in two hours and eighteen minutes, ठीक है। सिंपल सी बात है, अगर वो, अ, मतलब, अ, एक घंटे में फोर्टी किलोमीटर हमारा मतलब एवरेज स्पीड दे रहा है, ठीक है ना, तो दो घंटे में मतलब अगर टाइम बढ़ेगा तो फिर उसकी एवरेज स्पीड भी मतलब फिर उसका ज़्यादा ट्रैवल करेगा ना बेसिकली वो, अगर हमें दो घंटे उसको चलाना है ट्रक को बेसिकली, ठीक है, दो घंटे अठारह मिनट। तो देखो उसको कैसे करेंगे, टाइम इसमें दो बार दिया हुआ है, एक बार दिया हुआ है, देखो ये पर आर है ना, इसका मतलब है वन आवर, तो टाइम हमें दो बार दिया हुआ है, वन आवर दिया हुआ है और दो आवर दिया हुआ है, किलोमीटर हमें एक ही बार दिया हुआ है। और आप क्वेश्चन में अगर ठीक से पढ़ो भी, बाई चांस आपको समझ में नहीं आ रहा दो बार क्या दिया हुआ है, तो देखो how much distance would it travel, तो डिस्टेंस निकालना है, तो डिस्टेंस निकालना है मतलब टाइम दो बार दिया हुआ है, ठीक है। अच्छा एक क्वेश्चन था जिसमें दिया हुआ था, इससे पहले वाला क्वेश्चन था उसमें दिया था आई थिंक साढ़े तीन घंटे ना, उस टाइप से कुछ दिया था, तो आपने इजीली लिख दिया। लेकिन दो घंटे अठारह मिनट को आप कैसे लिखोगे, साढ़े तीन को तो आपने लिख दिया ऐसे, दो घंटे अठारह मिनट को कैसे लिखोगे, तो थोड़ी दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम पहले इन सबको मिनट में कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है, यहाँ पे भी मिनट को, यहाँ पे भी मिनट को, ताकि हमारा क्वेश्चन ईजी हो जाए, ठीक है ना, समझ में आ गया। चलिए ये देखिए, आप ऐसे लिखिए, ठीक है, आप लिखोगे a truck is travelling at an average speed, है ना, truck is travelling, truck is travelling, simple लिखो, truck is travelling in one hour, ठीक है, वन आवर, वन आवर में कितने होते हैं, वन आवर मतलब सिक्सटी मिनट्स, ठीक है, सिक्सटी मिनट में कितना चल रहा है भाई, फोर्टी किलोमीटर। तो हम निकालेंगे ट्रक इज ट्रैवलिंग इन, इसको देखना है हमें, वन आवर को नहीं, इसको देखना है, वन मिनट, वन मिनट में कितना निकाल हो जाएगा जी, फोर्टी बाई, क्योंकि मिनट सिक्सटी था तो वन मिनट कराया तो सिक्सटी नीचे आ जाएगा, इतना किलोमीटर। अब हमें निकालना है two hours and eighteen minutes. So truck is travelling in two hours eighteen minutes, ठीक है, मिनट्स। तो ब्रैकेट में कितना हो जाएगा, देखो वन आवर में होते हैं हमारे sixty minutes, so two hours में हमारे हो गए, अ, two multiply sixty equals to one twenty minutes, ठीक है। और अठारह मिनट्स इसने पहले से दिए हुए हैं, तो इसकी जगह आ गया हमारा वन ट्वेंटी मिनट, तो वन ट्वेंटी मिनट और ये अठारह मिनट ऐसे हो गए। तो इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं, वन ट्वेंटी और अठारह को हम प्लस कर देते हैं, सो एट दो एक तीन वन, वन थर्टी एट मिनट हो गए, ठीक है जी। ऐसे आप कर सकते हो। तो यहाँ पे लिखेंगे हम कितना हो गया, वन थ्री एट मिनट, ठीक है। कितना हो जाएगा, अब मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, ये हो जाएगा मेरा, ये तो मेरा देखो ऐसे तो था ही मेरा। अब हमें निकालना है इसमें one thirty, one three eight minute में, तो मल्टीप्लाई कर देंगे वन थ्री एट में, पी-, पीछे किलोमीटर आएगा क्योंकि हमें किलोमीटर में आंसर चाहिए, ठीक है। एक जीरो से एक जीरो कट गया, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स। अब देखो आठ नौ दस ग्यारह बारह, थ्री से कट जाएगा क्योंकि तीनों को प्लस करोगे तो बारह आएगा, बारह थ्री के टेबल में आता है, तो थ्री से काट दो इसको, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, वन कैरी, थ्री सिक्स ज़ा एटीन। अब हमारा क्या आंसर आ जाएगा, ये फोर्टी सिक्स को दो बार मल्टीप्लाई कर, फोर्टी सिक्स को टू से मल्टीप्लाई कर दो या फोर्टी सिक्स को फोर्टी सिक्स में प्लस कर दो, छः और छः बारह का दो, चार और आठ नौ, नाइन्टी टू किलोमीटर। ये मेरा आंसर हो गया ट्वेल्थ का। चलो बच्चों क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए। An aeroplane flies two six nine five kilometre in three hours thirty minutes, how long will it take to fly a distance of six one six zero kilometre at the same speed. Question में ये कह रहा है कि भाई एक एरोप्लेन है, इतना डिस्टेंस वो कवर करता है इतने घंटे में, तीन घंटे साढ़े तीन घंटे में, ठीक है। तो कह रहा है कि बताओ वो कितना डिस्टेंस कवर करे, मतलब इतना डिस्टेंस कवर करने के लिए उसको कितना टाइम लगेगा अगर वो सेम स्पीड से उड़े। तो हम समझ गए ये हमारा है डायरेक्ट वाला, ठीक है, क्योंकि अगर डिस्टेंस बढ़ेगा तो फिर टाइम भी बढ़ेगा, ठीक है। दो बार क्या दिया हुआ है जल्दी देखो, किलोमीटर किलोमीटर दो बार दिया हुआ है। चलो हमारा जो, आ, मतलब पैटर्न है उसको फॉलो करते हैं और क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। An aeroplane flies two six nine five kilometre in three hours thirty minutes. So three hour thirty minutes को मैं कैसे लिख सकता हूँ, three one by two hours, ठीक है। इसको भी आगे सॉल्व कर लो, टू थ्री जा सिक्स, सिक्स और one seven, seven by two hours, ये हो गया। चलो अब एन एरोप्लेन फ्लाइज वन का निकालना होता है हमें, वन किलोमीटर इन, तो इसी हो गया सेवन बाई टू तो है मेरा यहाँ पे। अब मुझे इसको जब हम वन से करते हैं तो डिवाइड करते हैं, अब मैं ऐसे डिवाइड लगाऊं बच्चे थोड़े कंफ्यूज हो जाते हैं, तो जब ऐसे वाला हो ना तो ऐसे लगाना डिवाइड, डिवाइड टू सिक्स नाइन फाइव, ठीक है। आंसर किसमें आएगा, आवर्स में, आवर्स में चल रहा है ना, आवर्स में आएगा आंसर, ठीक है। ऐसे हो गया, ये सबको समझ में आया। अब इसी को हम और सॉल्व करते हैं, देखो कैसे सॉल्व करेंगे। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, देखो ऐसे, ये सेवन बाय टू डिवाइड को अगर मैं मल्टीप्लाई में कन्वर्ट कर दूं तो इसके यहाँ पे जो होता है नंबर उसका उल्टा हो जाता है, इसके नीचे कुछ नहीं है तो इसके नीचे हो जाएगा वन, तो वन ऊपर आ जाएगा और नीचे आ जाएगा two six nine five hours. ये हो गया सिंपल सा, ठीक है ना। मैं चाहता तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता था direct seven by two multiply में टू सिक्स नाइन फाइव, मैं यहाँ पे ये लिख सकता था, मगर आप कंफ्यूज हो जाते कि सर ऐसे कैसे आ गया, तो इसलिए मैंने आपको एक एक स्टेप करके सिखाया है। अभी भी इसको सॉल्व मत करो, अब निकालो सिक्स वन सिक्स जीरो का। An aeroplane flies six one six zero kilometre in, अब इसी को क्या करेंगे, इससे मल्टीप्लाई करेंगे, देखो कैसे, सेवन बाई टू मल्टीप्लाई, इसको लिख लो पूरा, वन अपॉन में टू सिक्स नाइन फाइव, ठीक है। अब मल्टीप्लाई में इसको मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स वन सिक्स जीरो, यहाँ पे आ गया आवर्स, ठीक है। ये मल्टीप्लाई वाले ऊपर आते हैं, ठीक है ना। अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं यहाँ पे जल्दी से, ठीक है। चलो देखो सेवन अपॉन में टू मल्टीप्लाई वन अपॉन में two six nine five multiply six one six zero, यहाँ पे हमारा जो भी आंसर आएगा आवर्स में आएगा, ठीक है। चलो क्या टू सिक्स नाइन फाइव का टेबल पढ़ सकता हूँ कि ये आ जाए सिक्स वन सिक्स जीरो, एक बार कर, करके देखते हैं, टू सिक्स नाइन फाइव को दो बार करके देखते हैं, ठीक है, क्या पता आ जाए। नहीं आएगा, नो नहीं आएगा, चलिए कोई बात नहीं, डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है। पहले हम इसको डिवाइड करते हैं, फॉर एग्जांपल टू से कर लेते हैं, चलो टू से, टू थ्री ज़ा सिक्स, ठीक है। अब ये ज़ीरो है, वन तो जाएगा नहीं तो ज़ीरो लेंगे, अब दोनों एक साथ लेंगे, टू एट ज़ा सिक्सटीन, ज़ीरो का ज़ीरो, ऐसे देखो बच्चों, बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं, देखो ऐसे टू थ्री ज़ा सिक्स ज़ीरो, वन तो जा नहीं रहा तो पहले ज़ीरो लेते हैं फिर दो उतारते हैं। तो जब हम एक साथ दो नंबर लेते हैं सोलह, मतलब जैसे यहाँ पे एक नंबर है और यहाँ पे हमने एक साथ दो नंबर ले लिए तो हमने रूल को ब्रेक किया। अगर यहाँ पे दो हैं तो दो नंबर लेंगे, तीन है तो तीन नंबर लेंगे, एक है तो एक बारी में एक ही नंबर लेंगे। जब हम रूल को ब्रेक करते हैं, यहाँ पे एक नंबर है और मैंने एक बारी में दो नंबर ले लिए तो पहले जीरो लगाना पड़ता है। सेम मैंने यहाँ पे करा टू थ्री या सिक्स, अब मैंने वन गया नहीं तो मैंने एक बारी में सोलह लिया है, ठीक है, तो मुझे जीरो लगा के टू एट या सिक्सटीन करना पड़ा, ठीक है ना, सिंपल सा लॉजिक है ये।
अब देखिए इतना हो गया। अब मैं इसको थोड़ा और यहाँ पे काटूंगा तो मज़ा नहीं आएगा, पहले लिख लेता हूँ इसको। सेवन, ऊपर क्या है हमारा थ्री ज़ीरो एट ज़ीरो, नीचे क्या है हमारा, नीचे ऐसे लिख सकता हूँ, कोई मसला नहीं है, टू सिक्स नाइन फाइव, ठीक है, ये हो गया। और यहाँ पे आर चल रहा है हमारा, ठीक है। अरे यार ये मार्कर भी सही नहीं चल रहा है। चलो अब डिवाइड करते हैं इसको, इसको और इसको फाइव से। फाइव, ये जो यहाँ लिखता हूँ, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, वन कैरी तो नाइनटीन हो गया, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी तो फोर, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव। अभी इसको ये फाइव सिक्स ज़ा, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी। अच्छा मैंने एक बार में दो नंबर ले लिए तो सर जीरो आना चाहिए, हाँ तो ऐसे आना चाहिए जीरो सिक्स, लेकिन स्टार्टिंग में जीरो की कोई वैल्यू नहीं है तो इसलिए अब नॉर्मली हम लगा के दिखाते नहीं है, लेकिन बीच में तो जीरो की वैल्यू है ना, या आखिरी में जीरो की वैल्यू है तो लगाना पड़ेगा, लेकिन स्टार्टिंग में आएगा तो आप अवॉइड कर सकते हो। जैसे मैंने फाइव से डिवाइड करा है तो मैंने दो नंबर एक साथ ले लिए, मगर स्टार्टिंग में पहले जीरो लगाता थ्री के लिए, फिर दो नंबर लेता, लेकिन स्टार्टिंग में जीरो की कोई वैल्यू नहीं है इसलिए, ठीक है। सो टू सिक्स ज़ा, सॉरी फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, फाइव वन ज़ा फाइव, बचा हमारा इसमें से थ्री, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, ठीक है। यहाँ पे जो दो नंबर लिए हैं वो ऐसे वाले दो नंबर नहीं है, मतलब वो बन गए, कैरी जाके बन जाए। जब कैरी जाता है और जब दो नंबर बनते हैं तो उसमें मसला नहीं है, उसमें जीरो नहीं आता, ठीक है ना। तो सिक्स वन सिक्स हो गया। अब क्या करूँ मैं, अब मैं, अ, इसको काट के देखता हूँ, सेवन वन ज़ा सेवन। अब देखो सेवन, अ, किससे काटूँ यार, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, चलो सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, उनचास पचास इक्यावन बावन तिरपन चौवन है, सेवन सेवन ज़ा सेवन एट, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन आएगा। हाँ जी गड़बड़ हो गई, अगर सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन आएगा तो उनचास पचास इक्यावन बावन तिरपन चौवन मेरा बचेगा फाइव फिफ्टी नाइन आएगा, वो फिफ्टी नाइन में तो कोई बात बनती नहीं है, ठीक है। या किसी उससे काट लूँ, फाइव फोर नाइन है और ये सेवन है तो सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, नौ पाँच चौक बीस, ये पचम पच्चीस, और ये फाइव, मैंने ट्वेंटी सिक्स लिया, फाइव फाइव, हाँ गलती हो गई ना मेरी इसमें बच्चों, देखो तभी तो बोल रहा हूँ गलती हो गई, गलती हो गई भाई, ऐसे कैसे हो जाएगा। यहाँ पे गलती हुई है, टू सिक्स नाइन फाइव है ना, देखो इसको मैंने फाइव से गलत काट दिया, टू सिक्स नाइन फाइव को आपने मुझे बताया भी नहीं। फाइव फोर ज़ा तो होगा ट्वेंटी, सॉरी फाइव फोर ज़ा क्यों, फाइव फाइव ज़ा करेंगे ना हम, क्या कर रहा हूँ मैं, आप भी बोलोगे सर को तो आता नहीं पढ़ाना। फाइव फाइव ज़ा होगा भाई, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, अब बचा नाइन तो ये होगा नाइन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन होगा, फाइव फोर ज़ा तो, तो ट्वेंटी होता है ना, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन होगा, अब बचे फोर, हो गया फाइव, फाइव नाइन ज़ा होगा। अब काट के देखो इसको सेवन से, अब कटेगा देखो, अब सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, कितना बचा पचास इक्यावन बावन तिरपन, फोर बचा, फोर और नाइन दोबारा फोर्टी नाइन, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन। अब सेवेंटी सेवन का टेबल पढ़ोगे सिक्स वन सिक्स आ जाए, सेवन सेवन का टेबल पढ़ेंगे कि सिक्स वन सिक्स आ जाए, तो देखो कैसे पढ़ेंगे हम, पढ़ेंगे मान लो मैंने सेवन एट ज़ा, एट से ट्राई करते हैं क्योंकि मुझे आई एंड में सिक्स चाहिए। सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स का सिक्स फाइव कैरी, सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स और फाइव कितने होते हैं, छप फिफ्टी सिक्स और चार होते हैं हमारे साठ और सिक्सटी वन आ जाएगा, तो आ गया कितने से आया, एट से आया, इसको काटा एट से आया, तो मेरा आंसर आ गया एट आवर्स। पीछे चेक कर लेना, यही आपका आंसर आ रहा है, ठीक है। तो इसकी कैलकुलेशन थोड़ी हार्ड थी, मगर इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर देंगे, ठीक है। चलिए।